सब्सक्राइब कीजिए चैनल में विध्यारती को और आने वाली न्यू वीडियोस की इंफॉर्मिशन के लिए बैल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए हेलो विध्यारतीयो आज हम बात करेंगे सेंट्रो ग्रैफ्टी के नुमेर्कल्स की इस लेक्चर वीडियो में हम सिमेट्रिकल सेक्शन का सेंट्रोड किस तरह से निकाला जाता है उसकी प्रॉसस को समझेंगे तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि सिमेट्रिकल सेक्शन होते क्या है देखिए अगर किसी सेक्शन को किसी एक्सेस के आराउंड किसी अक्ष के पर तक कट किया जाए और उस कंडिशन में वो सेक्शन दो पोर्ट्शन में बढ़ जाए और एक पोर्ट्शन दूसरे पोर्ट्श कहते हैं और उस access को जिसके about हमने section को cut किया है उसको access of symmetry कहते हैं जैसे example के लिए आप यहाँ पर एक t-section देख रहे हैं इस पर एक अगर मैं y-axis इस पर डाल देता हूं तो उस condition में यह वाला portion इस portion का exact image आपको दिख रहा होगा तो यह जो इस section है यह आपका symmetrical section के लाएगा और जो y-axis है वो access of symmetry के लाएगी एक और example देखते हैं यह इस section है यहाँ पर हम x-axis से cut कर दें तो उपर वाला portion और नीचे वाला portion जो रहेगा इस access के about वो एक दूसरे के exactly image है तो यह भी आपका क्या होगा symmetrical section रहेगा और यह access of symmetry इसी तरह से यह i-section में भी जो x-axis of symmetry रहेगी और उपर और नीचे वाले portion एक दूसरे के exact image है तो यह भी आपका क्या होगा symmetrical section होगा तो यह जो particular section आप देख रहे हैं यह कहलाते हैं symmetrical section और जिस axis के around यह section cut किया जाते हैं और हमें एक जसे image मिलती है उस axis को बोलते हैं axis of symmetry तो axis of symmetry का हमें यह concept को समझ में आ गया कि जो axis of symmetry होती है संबिती अक्ष होती है वो section को दो portion में divide करती है जिसमें एक पार दूसरे part का mirror image होता है अब यहां पर जो आपको एक point याद रखना है कि अगर किसी object में किसी section में axis of symmetry है तो उस particular object यह section का जो centroid होगा केंदरत होगा वो उस particular axis पर ही lie करेगा जैसे हमारे पास case first है माल लिजे कि जो हमारा section है वो y axis के about symmetrical है उसके about सम्मित है तो उसका जो centroid होगा वो y axis पर ही lie करेगा तो इस condition में हमें केवल y bar निकाला है एक्स बार और y bar के formula मैंने आपको last video में समझाये थे उसी तरह सकत के second हम देखे कि हमारा section है वो x axis के about अगर symmetrical है तो जो centroid होगा जो centroid होगा वो x axis पर ही lie करेगा तो इस condition में हमें केवल x बार निकाला होगा तो अगर आप के पास symmetrical section का question आता है उसका numerical आता है तो आप यह find out करेंगे कि वो किस के about symmetrical है अगर x के about symmetrical है तो आपको केवल x बार निकालना है अगर y के about symmetrical है तो केवल y बार निकालना है तो इससे आपको numerical को करने में असारी हो जाएगी और तीशा जो हमारा case रहता है जिसको मैं next video में आप हम दोनों को निकालते हैं x-bar और y-bar को भी अब आगे हम देखते हैं कुछ numerical को solve करके देखेंगे तो हमें एक diagram दिया हुआ है जिसमें हमारे पास एक section है 100 mm x 120 mm का इस particular section के लिए हमें centroid को निकालना है तो इसको solve करते हैं सबसे पहले तो हम देखेंगे कि जो section है यह वा section जो टी section है वो किसके about symmetrical है कौन सी axis के about symmetrical है तो आप देखेंगे इसमें y और x axis डालने पर तो अकर हम इसमें y axis डालें तो यह हमें दिख रहा है कि दो same एक जैसे portion दिख रहे हैं जैसे यहाँ पर हमारी shape है व जो centroid होगा वो y axis पर ही लाई करेगा वो centroid आपका इसी axis पर लाई करेगा और इस condition में केवल हमें y बार निकालना है अब यह जो टी section है यह दो rectangle section से मिलकर बना है हमें दिख रहा है तो हम इसका क्या करेंगे दो rectangle section में इसको divide कर रहेंगे एक आपका पहला वाला section यहाँ पर उपर वाला section में बजाएगा 2 तो इसको हमने दो portion में divide कर लिया जो पहला वाला है उसका centroid particular g1 माल लिया और जो दूसरा वाला है उसका centroid g2 माल लिया तो y bar का formula दो portions के लिए क्या रहेगा आपका a1 y1 plus a2 y2 upon a1 plus a2 जहाँ पर a1 और a2 क्या है जो पहला वाला आपका rectangle है उसक area हो गया a2 और y1 और y2 क्या है आपकी जो lower axis है यहां से हम bottom जो face है उसको reference लेंगे यहां से distance होगी यह आपकी y1 होगी और यहां से g2 तक आपकी distance होगी वो y2 होगी तो y1 और y2 क्या है कि जो bottom face है उससे दोनों portion के centroid जो है उनकी distance अब हमें a1 और y1 की value निकाल ली है तो पहल हम पहला वाला rectangle लेखेंगे तो इसका area rectangle का area का formula हमें पता होना चाहिए होता है b into d तो यहां पर आपको 20 100 धिया हुआ है तो जो b into d से length और जो आपकी width है उससे आजाएगा 100 into 20 2000 mm2 उसके बाद हम निकालेंगे कि जो bottom face है उससे यहां तक जो आपकी y1 है distance निकाल ली हमें bottom face स इस particular जो पहला वाला portion है उसका जो centroid है उसकी distance आपको निकालें वो y1 कहलाएगी तो यह तो total क्या है हमारा 100 rectangle के case में अगर आपको पूरी यह पूरी length दी हुई है या width दी हुई है तो उसका centroid होता है वो l by 2 या by 2 पर लाएट है तो यह 100 है तो यह जो centroid लाएगा इस portion के ल ठीक है rectangular case में यही आपका formula होता है मैंने इसको last video में आपको समझाया था कि D और D के half पर होता है उसके by 2 पर होता है अब हम उपर वाले portion पर आते हैं उपर वाले portion का area हो जाएगा 100 into 20 तो 2000 mm2 2000 mm2 हो गया अब यहां पर आपको by 2 निकाल रहे है तो by 2 आपका क्या हार रहेगा bottom face से यह आपको find out करना है तो यहां से आप यह उपर वाले point तक जाएंगे bottom face से जो नीचे वाली face है उससे आपको जो उपर वाला portion है second वाला उसका centroid है उसकी distance by 2 find out करनी है तो यहां से यहां तक तो आपका कितना है 100 ठीक है और यह कितना है 20 तो यह कितना हो जाएगा y2 is equal to 100 plus 20 y2 क्योंकि b by 2 ठीक है जो आपका 20 है उसके half पर लाई करेगा तो 100 तो यहां तक हो गया 100 plus 20 y2 यानिकी 110 110 mm आपका y2 हो जाएगा ठीक है कुछ रोगों confusion हो सकता है फिर safe repeat कर दे रहा हूं कि आपको bottom face से ही इसकी distance निकाल लिए है second वाले section तो यह आएगा 100 plus 20 by 2 110 n अब formula हमारा y1 is equal to a1 y1 plus a2 y2 upon a1 plus a2 इसमें values को put कर देते हैं तो a1 की value है 2000 और y1 की value 50 तो 2000 into 50 प्लस यहां फिर से हमारा a2 की value 2000 है और y2 की value 110 है तो यहां पर put कर दिया और नीचे a1 plus a2 यहनि 2000 plus 2000 इसको solve करेंगे तो यह आ जाएगा आपका 3240 upon 4000 इसको solve करेंगे तो आएगा 80 mm यहनि जो by bar आएगा वो 80 mm आएगा तो अगर आपका section प्रट्रिक्वर्स एक्सेस के बाउट सिमिट्रिकल है तो उसके साफ से आप देख लेंगे यहां पर y के बाउट सिमिट्रिकल था तो यहां पर y के बाउट सिमिट्रिकल था तो नेक्स पोश्चन है कि डाइग्राम में एक i section दिया हुआ है इसका centroid में find out करना है तो solution में first step में हम यह देखेंगे कि x axis और y axis डालने पर कौन सी axis के बाउट यह जो section है यह सिमिट्रिकल है तो अगर हम यहां पर x axis डाले तो देखेंगे कि नीचे हमारा जो पोश्चन है वो बढ़ा है ओपर वाला छोटा है तो यह diagram जो है यह x axis के बाउट तो सिमिट्रिकल नहीं है फिर y axis में डालेंगे center से तो हम देखेंगे कि जैसा portion में यहां मिल रहा है वैसा ही portion यहां मिल रहा है तो यहां से हमें यह पता चलता है कि जो यह section डिया हुआ है i section यह y axis के बाउट सिमिट्रिकल है तो इसका centroid y axis पर ही लाए तरहेगा तो केवल हमें y निकालना है अब यहां पर हम 3 rectangles बना सकते हैं पहला rectangle नीचे वाला रहेगा जिसका centroid होगा G1 second वर यहां बीच वाला rectangle रहेगा जिसका centroid होगा G2 और third one उपर वाला rectangle रहेगा जिसका centroid होगा G3 तीन rectangles है यहां पर तीन portion है तो तीन portion के लिए y bar का जो formula है वो होगा a1 y1 plus a2 y2 plus a3 y3 upon a1 plus जहां पर A1, A2, A3 जो तीनो रेक्टेंगल है इनके एरिया है और Y1, Y2, Y3 बॉटम फेस से फर्स्ट वाले पोर्शन की जो सेंट्रोइड है उसकी डिस्टेंस Y1, सेकिंड वाला जो पोर्शन है रेक्टेंगल है उसके सेंट्रोइड की बॉटम फेस से डिस्टेंस Y2 और जो है तीनो रेक्टेंगल के लिए A1, A2, A3 की वाले निकालेंगे और बॉटम फेस से Y1, Y2, Y3 की डिस्टेंस निकालेंगे तो सबसे पहले हम पहले वाले रेक्टेंगल पर आते हैं इसका एडिया हो जाएगा 300 इंटू 100 वी इंटू डीक के फॉर्मुले से तो हो जाएगा 30, फिर अब इसी रेक्टेंगल के लिए हम निकालेंगे Y1 की डिस्टेंस यान की बॉटम फेस से डिस्टेंस तो हन्रेड है हमें पता है रेक्टेंगल का जो सेंटर पा लाए करता है तो यह हो जाएगा Y1 इसकाल टू 100 वाइटू इसकाल टू 50 अम्रेक्स्ट एटू जो जो इससे जो उससे डिस्टेंस निकालनी है तो यहां से यहां तक तो जो डिस्टेंस होगी ओगी 100 और यहां हम बॉटम फेस से ही निकालएंगे हम इस ही जहान रखेगा कि हम बॉटम फेस को ही रफ्रेंस मानके जो डिस्टेंस हैं उनको निकाल रहे हैं अब थार्ड वाले रेक्टेंगल पर आते हैं थार्ड वाले का जो एडिया वह हो जाएगा वन फिप्टी इन्टु फिप्टी सेव्टी फाइफ हंड़ेड एमें स्क्वाइर और वाइटी हम बॉ 25 वाइवन वाइटी वाइटी तीनों हमने बॉटम फेसे ही निकाले हैं और जो टोटल हमारी लेंधी टेंगल की उसके सेंटर पर कोगी सेंट्रोड लाई करता है तो इसलिए हमने सभी का वाइटी किया है अब हमारा फॉर्मॉला जो था वाइबार इसकल टू एवन यह सब्सक्राइन सब्सक्राइब लाइटी की उसको सॉल करेंगे तो यह आ जाएगा 8 4 3 7 500 upon 50 to 500 इसको solve करेंगे तो by bar result हो जाएगा 160.71 mm यानि कि यह जो eye section है इसका जो centroid होगा वो इस by bar axis पर bottom face से 160.71 mm की distance पर होगा तो इस lecture को मैं यहीं पर end करता हूँ I hope आपसे भी कोई lecture पसंद आया होगा तो please इस lecture वीडियो को like करें अपने दोस्तों के दाश शेयर करें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो please इसे subscribe कर ले तो कि इसी से मुझे motivation मिलता है कि मैं आपके लिए इस तरह के और lecture लाता रहूं Thank you